दुर्गा अष्टमी कब है 10 या 11 अक्टूबर को जाने पूजा का शुभ मुहूर्त और विधि। इस वर्ष के प्रमुख त्योहारों पर तिथि के भ्रम की स्थिति लगातार बन रही है। अब नवरात्रि के अवसर पर अष्टमी और नवमी तिथि को लेकर भ्रम की स्थिति बन गई है। अष्टमी गुरुवार को मनाई जाएगी या शुक्रवार को, इसको लेकर तमाम भक्तगण और श्रद्धालु परेशान हैं। वहीं दूसरी तरफ ज्योतिषाचार्य और जानकारों का मानना है कि उद्या तिथि के कारण ऐसी भ्रम की स्थिति बनी है। किस दिन है शारदीय नवरात्रि की अष्टमी? नवरात्रि में अष्टमी और नवमी तिथि को लेकर भ्रम की स्थिति बन गई है। पंचांग में उद्या तिथि को लेकर यह स्थिति बनी है। बताया जा रहा है कि 10 अक्टूबर को सप्तमी तिथि प्रात छह बजकर अट्ठावन मिनट पर समाप्त हो रही है और अष्टमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी, अर्थात तीन घड़ी से कम तिथि होने पर उद्या तिथि मान्य नहीं की जाती है। 10 अक्टूबर को अष्टमी पूरे दिन और रात्रि में विद्यमान रहेगी। सुबह छह अट्ठावन से अष्टमी तिथि प्रारंभ होगी, जिसमें कन्या पूजन, कन्या भोज और महागौरी के आगमन पूजा होगी। दरअसल इस बार नवरात्रि पूरे नौ दिन की है, कोई भी दिन खंडित तिथि नहीं है। नौ देवियों का आगमन प्रथम दिन से पूरे नौ दिन तक अलग अलग दिनों में हो रहा है। ग्यारह तारीख को दुर्गा नवमी पाठ पारायण, व्रत पूजा, उपवास की पूर्णाहुति की जाएगी। ओरिया तिथि अष्टमी होने के कारण इस दिन भी कन्या भोज कराया जा सकता है। बारह अक्टूबर शनिवार को विजयादशमी का त्योहार नीलकंठ दर्शन, सरस्वती विसर्जन, देवी विसर्जन एवं शस्त्र पूजा के साथ किया जाएगा। अष्टमी नवमी तिथि को लेकर भ्रम में न रहें। 10 अक्टूबर गुरुवार को अष्टमी एवं अक्टूबर 2011 शुक्रवार को नवमी मनाइए। वहीं दशहरा विजयादशमी का पर्व 12 अक्टूबर शनिवार को मनाएंगे।